किसी को कोई कोश्चन हो तो पूच सकता है मैम, मैम ओफलाइन क्लास तो स्टार्ट हो गई है लेकिन जू बच्चे स्कूल नहीं आ पा रहे हैं उनकी पढ़ाए कैसी होगी राउल के पापा ने तो साफ मना कर दिया स्कूल आने से अरे, तो उसकी टेंशन मत लो वो अभी भी टीच्मिंट आप के द्वारा हमारे साथ लाइव है शहर शहर गाउ गाउ अब टीचर्स ले रहें हाइब्रेट क्लास टीच्मिंट के यूनिक फीचर्स के साथ 2020 से पहले BAC नर्सिंग में एडमिसन लेने के लिए अलग-अलग कॉलेज के अलग-अलग एंट्रेक्स हजाम होते थे कुछ कॉलेज 12 के परसंटेज के बैसेज पर एडमिसन देते थे लेकिन 2020 के बाद में एक रूल निकला जिसके अकॉर्डिंग बताया गया कि आपको नीट के परसंटेज के बैसेज पर भी एडमिसन मिल सकता है उसके लिए बहुत सारी यूदिशिटियों ने शहमते थी तो अब बहुत सारी यूदिशिटियों जो पहले एंट्रेक्स एजाम लेते थी वो नीट के परसंटेज के बैसेज पर एडमिसन देती है तो दोस्तों इस वीडियो में अपन जानेंगे कि आपको कितने परसंटेज मार्स आजिल करने पढ़ेंगे नीट के एग्जाम में जैसे आप टॉप टॉप यूदिशिटियों के अंदर बीएसी नर्सिंग के लिए एडमिसन ले सकते हो है गाइस देस लखन और इस वीडियो में पूरी की पूरी अपडेट इ बैठे हैं कि भाई हमने नीट का एग्जाम नहीं दिया तो क्या हमें बीएसी नर्सिंग के लिए एडमिसन नहीं मिलेगा या फिर बहुत सार बच्छे सोच रहे हैं कि नीट के अंदर हमारी नंबर कम आए तो क्या हमें बीएसी नर्सिंग के एडमिसन नहीं मिलेगा तो य के अंदर आपके percentage है उसके according ही आपको admission देती तो ऐसे में ऐसे बहुत से college अभी भी है जो 12 के percentage के वैसे पर आपको admission देती है और बहुत साई ऐसे private college है जो direct आपको admission देती है तो ऐसी कोई प्रोब्लम वाली बात नहीं है लेकिन आपने नीट का एक्जाम दिया तो आप प्रोब्लम कर सकते हैं तो दोस्तों सुरू करते हैं सारी सारी अपडेट इस वीडियो में लेते हैं दोस्तों अगर आपने नीट का बोल रहा हूं ठीक है ओबीसी के लिए ओबीसी के लिए आपके 48 से अब वो percentage नंबर आ रहे हैं तो आप टॉप टॉप कॉलेज यह जो परसंटीज बता रहा हूं यह टॉप कॉलेज के अंदर admission लेने के लिए हैं ठीक है उसके बाद में बात करें SCST category के लिए तो आपके 40 परसंटेज अगर अपने नंबर हासिल कर लिए इसके अंदर नीट के लिए 40 परसंट नंबर आपने हासिल कर लिए तो आपको टॉप university के अंदर admission करने का मौका मिल जाएगा अब यह सोच रहे हैं कि इससे कम तो इससे कास्म के लिए मैंने आपको ब क्या सिस्टम था अपनको अलग-अलग university में admission लेने के लिए उनके entrance exam के लिए form बढ़ना होता था सब का अलग-अलग exam देना के पड़ता था लेकिन अब जो नीट का एक exam दिया उसके बाद में आपके नीट का result है और आपने counselling करवा दी और counselling के अंदर आपको जिस college के लेकिन आप जब भी आपका result है और उसके बाद में आप counselling करो तो आपके जो नंबर है उसके according ही आप लोग college सूज करना ठीक है और दोस्तों जब भी आपका result हैगा तो हम एक वीडियो बना देंगे जिसमें आपको बता देंगे आपको counselling की सहसाफ़े करवानी है जिससे आ सारी अपडेट आपको मिल गई फिर भी कोई डाउट रहेंगा डिस्क्रिशन इस्टाकाम सैनल कर लिंक है जाके follow करके message डाल देना आपका वाइव आपको instant reply देगा इसके लाब दोस्तों सोटी स्रिक्वेस्ट बहुत सार बच्चों को information नहीं होती है और उसकी वज़े से व